नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। सो Russia के द्वारा भारत को एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग ऑफर पेश किया गया है। Russia ने भारत से कहा है कि जो IL-76 transport aircraft है वो उसको भारत में मैन्युफैक्चर करना चाहते हैं और Russia ने यहां पर यह कहा है कि इस चीज का जो इंडियन एयरफोर्स है उसको बहुत बड़ा फायदा होगा because Indian air force already IL-76 भारी मात्रा में ऑपरेट करती है, लेकिन जो वो करंटली ऑपरेट कर रही है वो सारे के सारे जो जहाज हैं वो पुराने हो चुके हैं और इसीलिए अगर Russia इन एयरक्राफ्ट्स को आके भारत में बनाएगा तो इंडियन एयरफोर्स जो है वो उन नए एयरक्राफ्ट्स का इस्तेमाल कर सकती है। नाउ सुनने में ये खबर बहुत ही अच्छी लगती है और सुनने में लगता है कि इंडियन एयरफोर्स को इसका बहुत बड़ा फायदा हो सकता है, लेकिन दोस्तों अगर आप रियलिटी देखेंगे, अगर आप थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे तो असल में पता लगता है कि Russia बेसिकली वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा लगाए गए जो सैंक्शंस हैं उनसे बचने के लिए इस पूरे के पूरे एयरक्राफ्ट की प्रोडक्शन लाइन को India में शिफ्ट करना चाहते हैं। हम सभी जानते हैं कि जब से Russia यूक्रेन टेंशन्स चल रही हैं तब से Russia के ऊपर कई सारे जो सैंक्शंस हैं उनको लगाया गया है, जिसकी वजह से Russia को बहुत सारी जो एविएशन के कंपोनेंट्स होते हैं, जो टेक्नोलॉजी होती है, उनका एक्सेस नहीं हो पा रहा, जिसकी प्रॉब्लम ये उनको आ रही है कि वो अपने देश में जो बड़े-बड़े जहाज थे उनको अब मैन्युफैक्चर नहीं कर पा रहे और इसीलिए उन्होंने भारत को यहाँ पर अप्रोच किया है कि हम लोग आपके देश में आएंगे, आपके लिए ये IL-76 aircrafts को बनाएंगे, जिसका फायदा इंडियन एयरफोर्स को भी हो सकता है। बात करेंगे दोस्तों इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में, क्या है Russia का ये ऑफर एंड क्यों Russia असल में भारत को अप्रोच कर रहा है, इसको समझने का प्रयास किया जाएगा। लेकिन मोर इंपॉर्टेंटली ये भी समझने का प्रयास किया जाएगा कि क्या India को Russia का ये वाला ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए या फिर नहीं। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक सरप्राइज है। Unacademy का अब नया ऑफलाइन क्लासरूम प्रोग्राम बिहार के पटना में भी आ चुका है, जहां पर हम लोग आपके लिए यूपीएससी और बीपीएससी के कोर्सेज को लेकर आए हैं। और हमारे जो दूसरे ऑफलाइन सेंटर्स हैं वो नई दिल्ली के करोलबाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के Prayagraj में ऑलरेडी चल रहे हैं। इन सभी ऑफलाइन क्लासरूम प्रोग्राम्स में दी गई डेट्स के ऊपर जीएस बैचेस को शुरू किया जा रहा है, जिनके साथ साथ CSAT, essay writing classes, current affairs coverage, test series जैसी सारी सेवाएं भी अवेलेबल करवाई जा रही हैं। फिर भी कोई डाउट है, कोई भी क्वेरी है, आप लोग हमारे सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर आप लोग दिए गए फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। Free study material, UPSC syllabus जैसी चीज़ों को प्राप्त करने के लिए आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है।
ऑल राइट, सबसे पहले Russia के द्वारा जो दिया गया ऑफर है उसको समझ लेते हैं। Russia का जाना माना aircraft IL-76 aircraft, जिसको कि यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा बनाया जाता है, उन्होंने भारत के सामने इस प्रस्ताव को पेश किया है कि हम लोग इस एयरक्राफ्ट को, जिसको by the way Ilyushin IL-76 कहा जाता है, इसकी लोकल प्रोडक्शन हम लोग India में करना चाहते हैं। और ये अपने आप में ऑफर एक बहुत बड़ा ऑफर इसलिए बन जाता है दोस्तों, because ये एक strategic air lifter aircraft, transport aircraft माना जाता है, जिसको कि दुनिया भर में कम से कम 38 कंट्रीज के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कौन सी कौन सी कंट्रीज इसको ऑपरेट करती हैं। अल्जीरिया, अंगोला, चाइना, बेलारूस हुआ, भारत भी पहले से ऑपरेट कर रहा है, ईरान हुआ, Russia खुद इसका बहुत बड़ा ऑपरेटर है एंड दुनिया के और कई सारे देश हैं जो कि इसका ऑपरेशन यहाँ पर करते हैं। नाउ Russia ये कहता है कि India में ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है, India में ऑलरेडी बहुत सारे ट्रेंड पर्सोनल अवेलेबल हैं। अगर हम लोग इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट की प्रोडक्शन लाइन को India में शिफ्ट करते हैं तो इसका फायदा इंडियन एयरफोर्स को ही होगा, because वो अपनी कॉस्ट को कट कर पाएगी, वो अपनी प्रोक्योरमेंट को बहुत ज़्यादा एक्सपीडाइट कर पाएगी। बल्कि Russia ने साथ में ये भी कहा कि इंडियन एयरफोर्स के पास already IL-76 MD aircraft available हैं, जो कि 17 नंबर्स आपके पास अवेलेबल हैं जो कि आपने 1980s में लिए थे, लेकिन वो सारे के सारे एयरक्राफ्ट्स अब बहुत ज़्यादा आउटडेट हो चुके हैं, नेविगेशन सिस्टम्स पुराने हो चुके हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा अच्छे से ऑपरेट नहीं कर पाते। तो Russia का यही कहना है कि अगर हम लोग इस प्रोडक्शन लाइन को India में लेकर आएंगे तो एक तो इंडियन एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट पूरी होगी और साथ में जो ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज हैं ये भी इंडियन एयरफोर्स को यहाँ पर मिल पाएंगी। Russia ने इसमें बहुत सारे ऑफर्स कहे हैं कि देखिए ये जो है पुराने एयरक्राफ्ट की तुलना में बहुत एडवांस्ड है, इसमें जो इंजन इस्तेमाल किया गया है उसकी फ्यूल एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा पेलोड कैरी कर सकता है, इसकी जो रेंज है वो बहुत ज़्यादा है। और भी कई सारी बातें इन्होंने कही हैं कि इसमें स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स को अपग्रेड किया गया है, इसके जो विंग्स हैं वो भी अपग्रेड कर दिए गए हैं, इसमें जो कॉकपिट है उसको भी अपग्रेड कर दिया गया है ताकि जो पायलट का वर्कलोड है वो भी यहाँ पर कम हो सके। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन यही आता है कि क्या India को Russia का ऑफर कंसिडर करना चाहिए। देखिए, जब से Russia यूक्रेन के बीच में टेंशन शुरू हुई हैं तब से प्रॉब्लम ये चल रही है कि वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा कई सारे सैंक्शंस हैं जो कि Russia के ऊपर लगा दिए गए हैं, जिसकी बदौलत Russia को बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे जो एविएशन इंडस्ट्री में इस्तेमाल होने वाले कंपोनेंट्स, टेक्नोलॉजी, फाइनेंशियल सिस्टम्स, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल Russia नहीं कर पा रहा है, इन सभी चीज़ों को एक्सेस Russia नहीं कर पा रहा है। हम सभी जानते हैं कि बहुत सारे जो कंपोनेंट्स हैं वो यूएसए और यूरोपियन यूनियन की कंट्री से ही आते थे, जैसे कि कार्बन फाइबर कॉम्पोजिट्स हुए, कई सारा नेविगेशन गियर हुआ, ये सब चीज़ें Russia काफ़ी लंबे टाइम से यूएसए और ईयू से ही मंगवाता था, लेकिन करंट सैंक्शंस वाली स्थिति में Russia इन चीज़ों को प्रोक्योर नहीं कर पा रहा था और इसीलिए उसने भारत को चूज किया कि क्यों ना हम लोग India में जाकर के इसकी प्रोडक्शन को स्टार्ट कर दें। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये सेम जो Russia फेस कर रही है वही प्रॉब्लम India फेस करेगा। अगर आज सैंक्शंस Russia के ऊपर लगे हुए हैं तो वही अगर मैन्युफैक्चरिंग India में आकर के होती है, इसकी कोई गारंटी नहीं कि India में वो वाली जो मैन्युफैक्चरिंग है वो उतनी ही स्मूथ तरीके से हो पाएगी। अच्छा, अगर ये सोचा जाए कि India उन कंपोनेंट्स को खुद से बनाने लग जाएगा तो वो ऑलमोस्ट नियरली इम्पॉसिबल है, क्योंकि ये सारे के सारे हाईटेक पार्ट्स हैं जिनको अभी तक India के अंदर मैन्युफैक्चर नहीं किया जाता है। प्लस सबसे बड़ी प्रॉब्लम, जब Russia के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं तो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी Russia के लिए करना बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी India के लिए। मान लीजिए कर भी कर भी देती है Russia, उसके बाद भी उसकी कॉम्प्लेक्सिटी, उसका कॉस्ट और जो समय लगेगा इस पूरे एयरक्राफ्ट को प्रोडक्शन में लाने के लिए, वो India के लिए बहुत ज़्यादा लग सकता है। तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स को देखते हुए ऑलमोस्ट ये काफ़ी मुश्किल है कि India इस एयरक्राफ्ट को यहाँ पे मैन्युफैक्चर कर सके। एंड इवन दो अगर आज Russia हमें ये ऑफर कर भी रहा है तो उसका मेन रीज़न यही है, वो इसलिए क्योंकि Russia के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा लगाए गए हैं। ना ये तो एक कहानी है, लेकिन पता नहीं क्यों ऐसा बार बार देखने में लगता है कि Russia ऑलमोस्ट भारत को सब कुछ सेल करने को हमेशा तैयार रहता है। अगर आप देखें, इसके पहले अमूर 950 सबमरीन की बात हुई थी, वो भी Russia ने बोला कि हम भारत को बेचना चाहते हैं, इसको लेकर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाई है। उसके पहले सुखोई 57 एंड सुखोई 75 एयरक्राफ्ट्स को लेकर भी Russia ने कई बार, एक बार नहीं पिछले दो सालों में कई बार भारत को ये वाला एयरक्राफ्ट ऑफर किया है। और उसका भी रीज़न यही है कि जब कोई और नहीं लेता तो Russia वही वाले एयरक्राफ्ट्स भारत को बेचने का प्रयास करता है, वही वाले डिफेंस कंपोनेंट्स भारत को बेचने का प्रयास करता है। और अब सेम चीज़ Russia एक तरीके से भारत के ऊपर इंपोज करने की कोशिश कर रहा है कि IL-76 aircraft हम India में बना लेते हैं, इससे हमारे ऊपर जो सैंक्शंस का प्रॉब्लम है उससे भी हम लोग बच पाएंगे। देखते हैं इंडियन गवर्नमेंट इस चीज़ को लेकर क्या सोचती है, क्या फैसला लेती है, लेकिन जो भी आपकी राय है हमें डेफिनेटली बता सकते हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned.